आज हम schedule of vaccination against prevent disease in chicks, chicks में मुर्गी के, मुर्गी में वैक्सीनेशन के जो शेड्यूल है उसके बारे में स्टडी करेंगे। हमने प्रीवियस क्लास में गाय, भैंस, भेड़, बकरी, cattle, buffalo, sheep and goat के वैक्सीनेशन शेड्यूल के बारे में प्रीवियस क्लास में डिस्कस किया था। यानी गाय, भैंस, भेड़, बकरी में कौन-कौन सी बीमारियां होती है और इन बीमारियों से रोकथाम करने के लिए कौन-कौन से टीके लगाए जाएंगे। इस आज हम मुर्गी में पाई जाने वाली बीमारियां तथा उनसे बचाव के लिए जो कौन-कौन से टीके लगाए जाते हैं, उनका क्या शेड्यूल है, उसके बारे में स्टडी करेंगे। जैसा कि आपको इस टेबुलर फॉर्म में दिखाई दे रहा है, इसमें जैसे chicks age, disease, name of vaccine, storage, immunity, route and dose. तो जो Chick's की एज है वो one day, one day, four to five days, four to five days, six to eight week, nine to twelve weeks. जो डिजीज़ है, फर्स्ट डिजीज़ के बारे में हम डिस्कस करेंगे, वो that is infectious bronchitis. Infect, infex, infectious bronchitis यानी आईबी। इस बीमारी में जो वैक्सीन काम में लाई जाएगी वो egg adapted IB vaccine, egg adapted IB vaccine, और ये vaccine six month of refrigerator temperature यानी छः महीने तक रेफ्रिजरेशन के टेम्परेचर पर इसको स्टोरेज किया जा सकता है, भंडारित किया जा सकता है। इसकी इम्यूनिटी not worked out, इसकी इम्यूनिटी के बारे में अभी तक कोई, अ, विशेष ज्ञात नहीं है। इसका रूट रहेगा, इसको दवाई देने का तरीका रहेगा that is intranasal, intranasal इसका दवाई देने का तरीका रहेगा। और डोज, इसकी मात्रा रहेगी ओनली टू ड्रॉप्स। तो ये तो था इन्फेक्शियस ब्रोंचाइटिस के बारे में, जो ये हम देते हैं एक दिन, जब Chick's की एक दिन की एज होती है। नेक्स्ट जो बीमारी है वो है मार्क्स डिजीज़, एमडी। ये भी हम वैक्सीन करेंगे जब चिक की एज एक दिन होगी, वन डे। और name of vaccine cell free और cell associated turkey herpes virus. इसके वैक्सीन का नाम क्या है? सेल फ्री और cell associated turkey herpes virus. और इसका जो भंडारण की क्षमता है as indicated by the manufacture, जो निर्माता है उसके द्वारा इसकी स्टोरेज की क्षमता के बारे में बताया गया, ये विभिन्न हो सकती है। और इम्यूनिटी के बारे में मास डिजीज़ की जो वैक्सीन देते हैं, इम्यूनिटी नॉट वर्कड आउट, इस पर अभी कार्य नहीं हुआ है। और ये इसका जो रूट रहेगा, किस तरीके से इसको दिया जाएगा, दैट इज़ इंट्रा मस्क्यूलर और इंट्रा पेनिटोरी टोरिटोनियल, इंट्रा पे पेंटोरियल। तो इस इस प्रकार इसके दो रूट हैं और इसकी डोज की मात्रा रहेगी as per as per manufacture instruction, जो मैन्युफैक्चरर है उसके निर्देश दिए गए अनुसार इसकी डोज की मात्रा दी जाएगी। ये भी एक दिन का चूजा होता है तब देते हैं मास डिजीज़। और जो इन्फेक्शियस ब्रोंकाइटिस भी एक दिन के चूजे पर ही अप्लाई किया जाता है। नेक्स्ट जो टेबल में दिखाई गई डिजीज़ है जो कि बहुत कॉमन है, ये है रानीखेत डिजीज़ और इसको हम न्यूकास्टल डिजीज़ आरडी भी बोलते हैं। रानीखेत डिजीज़ इसको कि न्यूकास्टल डिजीज़ आरडी। और ये Chick's में चार से पाँच दिन का जब चिक होता है तब ये वैक्सीन किया जाता है। और इसका जो वैक्सीन का नाम है Ranikhet disease, Ranikhet disease vaccine strain F. और इसकी स्टोरेज क्षमता है three month in a refrigerator and ten days at room temperature. जो रानीखेत डिजीज़ की जो वैक्सीन है उसको तीन महीने तक रेफ्रिजरेटर में स्टोरेज किया जा सकता है और दस दिन तक रूम टेम्परेचर तक इसको भंडारित किया जा सकता है। अब रानीखेत डिजीज़ का जो इम्यूनिटी है ये पंद्रह सप्ताह तक, फिफ्टीन वीक तक इसकी इम्यूनिटी बनी रहती है। इसका रूट है इंट्रानासल और इंट्रा ओक्यूलर, इंट्रानासल और इंट्रा ओक्यूलर। और जैसा कि इसमें बताया गया है कि इसमें टू ड्रॉप्स दी जाती है, इसमें दो दो बूंद इसकी मात्रा दी जाती है। नेक्स्ट जो डिजीज़ है वो है फाउल पॉक्स।
ये फाउल पॉक्स मुर्गी में फैलने वाली बीमारी है और इससे रोकने के लिए चार से पाँच दिन का जब चूजा होता है तब इसको वैक्सीन दी जाती है। जो वैक्सीन दी जाएगी उसका नाम रहेगा pigeon pox. Vaccine fowl pox में कौन सी वैक्सीन रहेगी? That is pigeon pox. और इसका स्टोरेज क्षमता है, भंडारण करने की क्षमता two month in a refrigerator, दो महीने तक फ्रिज में हम इसको वैक्सीन को सुरक्षित रख सकते हैं। और इसकी इम्यूनिटी छः से आठ सप्ताह तक इम्यूनिटी बनी रहती है, यानी सिक्स टू एट वीक इसकी इम्यूनिटी बनी रहेगी। और इसका जो रूट है फीदर फोलिकल्स, यानी फीदर फोलिकल्स के द्वारा इस वैक्सीन को, पिजियन पॉक्स वैक्सीन को, फाउल पॉक्स की जो वैक्सीन पिजियन पॉक्स है उसको फीदर फोलिकल्स के माध्यम से दिया जाता है। और इसका डोज है that is swab, swab इसका डोज की मात्रा रहेगी स्वाब। अब जो नेक्स्ट डिजीज़ है ये पुनः फाउल पॉक्स है। पहले हमने दिया था चार से पाँच दिन पर, अब देंगे छः से आठ वीक का जब चूजा हो जाएगा, छः से आठ वीक का जब पक्षी हो, हो, होगा तब हम इस फाउल पॉक्स को दोबारा देंगे। और इसका name of vaccine chicks embryo adapted fowl pox. ये फाउल पॉक्स जब छः से आठ वीक में बर्ड होगी तब उसको जो वैक्सीन देंगे chicks embryo adapted fowl pox, और ये दो सब दो महीने तक, टू मंथ इन रेफ्रिजरेटर तक, रेफ्रिजरेटर में इसको स्टोरेज किया जा सकता है, भंडारित किया जा सकता है। और इसकी इम्यूनिटी एक बार देने पर लाइफ लॉन्ग, एक बार इसका यूज़ करने के पश्चात जीवन पर्यंत इसकी इम्यूनिटी बनी रहेगी फाउल पॉक्स की। और ये इसका रूट रहेगा wing web, wing web, wing web में इसको route of mode of application रहेगा। और इसका जो डोज है टू प्रिक्स, that is कितनी कितनी डोज होगी इसकी, ओनली टू प्रिक्स। अब जो डिजीज़ है जैसे रानीखेत डिजीज़, हम पहले रानीखेत डिजीज़ का वैक्सीन किया था चार से पाँच दिन में, अब यहाँ रानीखेत डिजीज़ का वैक्सीन हम कर रहे हैं नौ से बारह सप्ताह में। और इस रानीखेत डिजीज़ जो कि मुर्गियों में एक कॉमन डिजीज़ है, और रानीखेत एक that is एक प्लेस इन उत्तराखंड, उत्तराखंड ज़िले में एक डिस्ट्रिक्ट है that is Ranikhet, वहाँ पर इस वायरल डिजीज़ को ज्ञात किया गया था, डायग्नोस किया गया, तो उस प्लेस के हिसाब से इस डिजीज़ का नाम रखा गया मुर्गी में रानीखेत डिजीज़, और इसको न्यूकास्टल डिजीज़ भी कहा जाता है। और ये नौ से नौ से बारह सप्ताह में दोबारा इसका वैक्सीन करेंगे। पहले हमने रानीखेत डिजीज़ दिया था चार से पाँच दिन में, फिर नौ से बारह सप्ताह में दोबारा रानीखेत डिजीज़ देंगे। और इसका जो वैक्सीन होगा Ranikhet disease vaccine R two B, Ranikhet disease vaccine R two B Mukteshwar strain, Mukteshwar strain के नाम से इसको जाना जाता है। और मुक्तेश्वर भी एक प्लेस है, गढ़ मुक्तेश्वर इन उत्तराखंड। तो Ranikhet disease vaccine R two B, जिसको मुक्तेश्वर स्ट्रेन के नाम से भी जाना जाता है, और इसको three month in refrigerate refrigerator, इसको तीन महीने तक रेफ्रिजरेटर में रखा जा सकता है। और seven day in summer, seven days जो गर्मियों में इसको सात दिन तक भंडारित किया जा सकता है। और ten days in other season, दस दिन तक अदर दूसरे सीजन में इसको स्टोरेज किया जा सकता है। और तीन महीने तक रेफ्रिजरेटर में रखकर इसको भंडारित कर सकते हैं। इसकी भी जो इम्यूनिटी है वो लाइफ लॉन्ग है। और इसका जो रूट का, इसका जो देने का जो रूट होगा that is intra muscular. ये रानीखेत डिजीज़ जो कि नौ से बारह सप्ताह में देंगे, इसका रूट रहेगा इंट्रा मस्कुलर और इसका डोज रहेगा zero point five M L, zero point five M L ही दवाई इसको देंगे, वैक्सीन देंगे। इस प्रकार इस टेबुलर फॉर्म के द्वारा, टेबुलर की जो है, टेबल की सहायता से हम मुर्गी में दिए जाने वाले वैक्सीन, Chick's में दिए जाने वाले वैक्सीन, कौन-कौन से वैक्सीन हैं और उनको कैसे, how to apply, उनको कैसे अप्लाई किया जाता है, उसका स्टडी करेंगे। Thank you very much.